प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। mkedcation channel में आपका स्वागत है। आशा है आप सब स्वस्थ होंगे, कुशल होंगे। बच्चों, आपको यह पुस्तक इसी वर्ष विद्यालय से मिली है, तो आपको इस पे कार्य करने में थोड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। आज हम एटग्रेट abhyash pustika पे कार्य करेंगे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। चैनल में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। वीडियो के प्रश्नोत्तर को अगर आपको लिखना है, जो कठिन स्तर है, तो उसे वीडियो को रोककर या पुश करके भी आप इन प्रश्नों के उत्तरों को देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। कक्षा पाँचवीं के अंतर्गत आज हम पर्यावरण अध्ययन के महत्वपूर्ण पाठों का अध्ययन करेंगे, जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये पाठ। इसके पूर्व में हमने पाठ सत्रह तक कार्य कर चुका है, फांदली दीवाल तक। साथियों, आपको मेरे mkedcation channel पे इसके समस्त वीडियो मिल जाएंगे, तो आप mkedcation को सर्च कर लीजिए एवं प्लेलिस्ट पे जाके आप समस्त वीडियो को प्राप्त कर लीजिए और अपने कठिनाई के स्तर को जांच लीजिए। सेवेंटी नाइन नंबर का पेज यहाँ दिया है। अब हम आते हैं पाठ अठारह, जाएं तो जाएं कहाँ। देख लीजिए आप, पेज नंबर एक सौ चौदह से काम करेंगे। अठारह नंबर का पाठ है। प्रश्न नंबर पहला पढ़ते हैं। अगर हम अपना गांव छोड़कर कहीं दूर रहना पड़े तो हमें कैसा लगेगा? तो उत्तर देखते हैं। अपना गांव छोड़कर कहीं दूर जाना हमें अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि हम जहां पढ़े हुए हैं वहीं हमें अच्छा लगता है। बांध बनाने के क्या फ़ायदे हैं? क्या कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नुकसान, जिन्हें नुकसान हो सकता है? तो उत्तर लिखते हैं, बांध बनाने से हमें बहुत फ़ायदे हैं, जिससे पानी का लेवल बना रहता है, जो हम सिंचाई के लिए, विद्युत उत्पादन के लिए उपयोगी होता है बांध। नुकसान देख लेते हैं। बांध को बनाने के लिए बहुत एकड़ मात्रा में भूमि की आवश्यकता होती है, तो मकान खाली हो जाते हैं, कई गाँव को हटाना पड़ता है और कई खेत डूब भी जाते हैं, तो ये नुकसान हम सामान्यतः देख सकते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा है, कभी-कभी हम भीड़ में रहकर भी अकेलापन महसूस करते हैं, ऐसा क्यों होता है? सोचकर लिखिए। उत्तर है, हमें भीड़ में रहकर भी कभी-कभी अकेला महसूस होता है, क्योंकि अपना कोई नहीं होता। यदि अपना कोई नहीं होता तो भीड़ का मतलब नहीं होता है, हमें अकेला अच्छा नहीं लगता है। इसका प्रश्न का उत्तर आप अपने मन से भी दे सकते हैं। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर चौथा है, लोग गांव छोड़कर शहर में क्यों जाते हैं? सोचकर लिखिए। तो लोग गांव छोड़कर शहर काम की तलाश में जाते हैं, क्योंकि शहर में काम आसानी से मिल जाता है, तो लोग गांव से पलायन करके शहर की ओर बसने लगते हैं। पेज नंबर एक सौ चौदह कंप्लीट होता है।
अगले पेज की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर पांचवा है, क्या तुम किसी ऐसे बच्चे को जानते हो जिसने पढ़ने के साथ साथ काम भी पर भी जाना पड़ता है, ऐसा क्यों? तो उस बच्चे की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होने के कारण स्कूल के पास स्कूल के साथ साथ काम पर भी जाना पड़ता है। प्रश्न नंबर छठवां है, व्यक्ति के जीवन में मूलभूत आवश्यकताएं कौन कौन सी होती हैं? तो व्यक्ति के जीवन में मूलभूत आवश्यकताएं रोटी, कपड़ा, मकान आदि जरूरी मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं। पेज नंबर प्रश्न नंबर सातवां है, अपनी जगह से हटा दिया जाना और तबादला होना दोनों में क्या अंतर होता है? तो अपनी जगह से हटाकर दूसरे व्यक्ति को रख लेना और वह अपने काम से ना खुश होना। तबादला में एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है, इसे स्थानांतरण भी कहते हैं। साथियों, वीडियो को रोककर आप इनके उत्तरों को अपनी एटग्रेड abhyash pustika में लिख सकते हैं। अब हम आते हैं अंतर बताइए गांव का जीवन और शहर का जीवन। तो एक नंबर, दो नंबर, तीन और चार अंतर इसमें बताया गया है। आइए पढ़ते हैं। गांव में सुविधाओं की कमी होती है, शहर में सुविधा उपलब्ध होती है। गांव में रोजगार नहीं मिलता, शहर में रोजगार मिलता है। गांव में खेती की जाती है, शहर में खेती नहीं की जाती है। गांव में पढ़ने के साधन कम होते हैं, जबकि शहर में पढ़ने के पर्याप्त साधन होते हैं। एक सौ पंद्रहवां नंबर का पेज कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं एक सौ सोलहवें नंबर के पेज पर। प्रश्न नंबर नौवां है, क्या तुम हर रोज़ पक्षियों की आवाज़ सुनते हो? इन आवाज़ों को सुनकर तुम्हें क्या महसूस किया, बताइए। तो पक्षियों की आवाज़ सुनने से हमारा मन प्रसन्न हो जाता है। अब देखते हैं, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि शहर के लोग गंदगी नहीं फैलाते, इस बात से आप कितना सहमत हैं? अपने विचार दीजिए। सभी बच्चों का उत्तर यहाँ पे अलग-अलग हो सकता है। आइए देखते हैं। ऐसा नहीं है, शहर के लोग भी गंदगी फैलाते हैं। कुछ-कुछ लोगों द्वारा कचरे को सही तरीके से सही स्थान पर डाला जाता है। कुछ-कुछ लोग अपने घर के आजू-बाजू में ही कचरा फेंक देते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो साथियों, आज हमने एटग्रेड abhyash pustika पे कार्य किया है। उम्मीद है आपको वीडियो अवश्य पसंद आएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। धन्यवाद।